ओम श्री गणेशाय नमः। जय भोलेनाथ, जय Shiv Shakti। Welcome back to our channel. आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग reading के साथ आपके सामने हाजिर हूँ जी हाँ और reading बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज हम FUTURE ENERGY देखने वाले हैं फॉर our lovely viewers जी हाँ और जब आप कार्ड्स देखेंगे तो आप भी हैरान रह जाएंगे कि एंजल्स ने बहुत ही प्यारा गिफ्ट आपके लिए संभाल के रखा है। इन कार्ड्स के थ्रू आपको पता चलेगा। प्री शफल करके रखे हैं to save some time, okay. और चलिए स्टार्ट करते हैं आज की reading on a very very positive note और देख लेते हैं कि हमारे प्यारे व्यूअर्स के लिए एंजल्स ने क्या ब्लेसिंग्स भेजी हैं। एक जनरल reading है और अगर आप पहली बार हमारे channel पे आ रहे हैं, channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और बाकी की जो डिटेल्स हैं अपॉइंटमेंट के लिए ऊपर स्क्रीन पर आ रही हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। डेली tarot reading के लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, उसका जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की reading on a very very positive note of course. तो जो पहला कार्ड है जो हमारे पास आ रहा है that is the goddess of moon. आप देख सकते हैं it's about intuition, you know. हमारे जो प्यारे व्यूअर्स हैं भाई, देखिए आपकी जो इंट्यूशन है वो कुछ आपको ज़रूर uh, बता रही है, कुछ समझा रही है। अब वो आ, कुछ नंबर्स हो सकते हैं, सिंक्रोनिसिटी हो सकती है और anything coming in your life, ठीक है, चाहे love लाइफ है या करियर है और एनीथिंग, चाहे फाइनेंसेस है, ठीक है। यहाँ पे एक बहुत पॉजिटिव और ब्राइट एनर्जी आ रही है and very you know pious energy, spiritual. तो आप जो लोग हैं बहुत अवेयर हैं, बहुत ज़्यादा, ठीक है। जो भी वीडियो को देख रहा है, टाइमलेस reading है, आपको जब भी मिले आपको रिलेट कर सकती है, ठीक है। तो जो व्यूअर्स हैं इस वीडियो को देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा आप इंट्यूटिव हैं, deep down you can feel, ठीक है। आपका जो ऑरा है बहुत ही ज़्यादा ब्राइट और पॉजिटिव है और आप दिखने में भी अच्छे हैं ऑफ कोर्स और अंदर मन से भी अच्छे हैं, ठीक है। It's all about beauty within as well. So एक एनर्जी जो फ्लो हो रही है, आपको कुछ महसूस हो रहा है कि yes this is coming, okay, कि कुछ ना कुछ आपकी लाइफ में जो आपकी इंट्यूशन है वो आपको गाइड कर रही है। और वैसे भी it's about six sense, like you can pick things up. So कुछ अच्छा होने वाला है, कुछ पॉजिटिव होने वाला है आपकी लाइफ में, कुछ होने वाला है, ये आप ऑलरेडी महसूस कर रहे हैं। और वो चीज़ है कि yes goddess of the moon, कि आने वाले समय में आपकी इंट्यूशन जो है वो आपको कुछ गाइड करने वाली है कि ये हो के ही रहेगा, ठीक है। It's about कि आपका विजन, मान लीजिए कि आपने कुछ सोच रखा है कि vision for your career, for your relationship या किसी पर्सन के लिए, ऑफ कोर्स गलत है तो भी आप पहचान सकते हैं कि यस ये गलत हो रहा है, ठीक है। और अगर सही है ऑफ कोर्स तो आपको क्लैरिटी ऑफ कोर्स मिल रही है कि यस आपका ये विजन है, आप ये चाहते हैं कि आपकी लाइफ में ऐसा हो, तो वो चीज़ जो है इंट्यूशन आपको वो आ, कोई ना कोई साइंस के थ्रू मिल रही है फ्रॉम the divine कि यस ये होने वाला है, सो बी प्रिपेयर्ड कि वो हो सकता है जल्दी आपकी लाइफ में। और वो ऐसे हो सकता है कि हमारे पास यहाँ पे फोर फोर एनर्जी भी आ रही है, Door is opening, door to value. अब इसका क्या मतलब है? Abundance, ये एक मनी, <clears throat> फाइनेंसेस, जॉब, जो लोग बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, ठीक है, कि फाइनेंसेस को लेके, करियर को लेके, मुझे ऐसा लगता है कि एक नया दरवाज़ा खुल रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक डिफरेंट सिटी दिखाई दे रही है अंदर, and it's all gold. That means आपके जो फाइनेंसेस हैं वो बहुत ज़्यादा बेटर होने वाले हैं। और मे बी कुछ के लिए हो सकता है दैट प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर सकते हैं, ठीक है, या maybe it's about you know lot of abundance coming in your life. अब चाहे वो आ, किसी भी थ्रू हो, आपने कुछ इन्वेस्टमेंट करना है, आपकी कोई प्लानिंग है, आप, आपका अपना काम है या आप जॉब करते हैं, ठीक है, या side business, anything, I think finances बहुत अच्छे रहने वाले हैं। एंड इवन अगर आप कुछ भी करते हैं, हाउस वाइफ है, कुछ भी है, so lot more you know abundance coming in your house. आपके you know जो घरेलू ज़िंदगी में भी ABUNDANCE आने वाली है, ऐसा दिखाई दे रहा है। एंड ऑफ कोर्स कोई आपको तंगी नहीं रहेगी। कुछ के लिए हो सकता है it's about foreign currency हमें दिखाई दे रही है, that means आप कनेक्ट कर सकते हैं ओवरसीज़ अगर कोई काम कर रहे हैं तो उसमें भी आपको मुनाफा होने वाला है। और it's all about कि आप जो सोचते हैं, आपका जो नज़रिया है, आपका जो you know mind set है कि ये होगा, ये ऐसा है, because आप इस चीज़ के लिए काम कर रहे हैं दिन रात, ठीक है, आप मेहनत कर रहे हैं, आप हार्ड वर्क कर रहे हैं और वो चीज़ पॉसिबल हो सकती है। Okay, so again a very beautiful energy coming through हमारे सारे प्यारे व्यूअर्स के लिए। सो, आपको I think उस, uh, उसके लिए प्रिपेयर्ड रहना चाहिए कि you know कि जिस चीज़ पे आप काम कर रहे हैं हार नहीं माने आप बिल्कुल भी, कि लाइक गिव अप नहीं करें, because you are very close. मुझे ऐसा लगता है बहुत ही नज़दीक है आप जो uh, करना चाह रहे हैं अपनी लाइफ में, जो पाना चाह रहे हैं उसके आप बहुत नज़दीक हैं। एक इंट्यूशन है, अब उसके लिए uh, ये बहुत ज़रूरी है। कुछ चीज़ें हैं जो पीछे छूटती हैं जो आपके लिए अच्छी नहीं है। लोग ये बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं कि ऐसा होगा वैसा होगा। ऑफ कोर्स आपकी सोच से अच्छा ही होगा जो आप सोच रहे हैं, ठीक है। हमारे पास यहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन दिखाई दे रही है and we are getting that you know vibes. Purple colour हो सकता है या you know कि आपका जो सिक्स्थ चक्रा है, that is the third eye chakra. It's all about clarity, vision, कि जैसा जैसा आप इस टाइम पे सोचते हैं वैसा वैसा आप अपने लिए क्रिएट कर सकते हैं। आपने अपने माइंड में विजुअलाइज कर रखा है कि आपका पार्टनर ऐसा हो तो वैसा होगा, ठीक है। अगर आपने अपने लिए, अपने फाइनेंसेस के लिए, अपने घर के लिए ये सोच रखा है कि इस तरीके से होना चाहिए तो वैसा होगा, ठीक है। तो भगवान आपको चांस दे रहे हैं, आपको मोटिवेट दे कर रहे हैं through synchronicity, through numbers, okay. और ये हमेशा पार्टनर के उसमें नहीं होता है कि लोग सोचते हैं कि अरे ट्विन फ्लेम है, अरे मेरी ट्विन फ्लेम के साथ शादी, नो, वो भी हो सकती है, बट अगेन इट डिपेंड्स कि आप अपने पे सेल्फ वर्क कर रहे हैं, ठीक है। बट ये चीज़ डेफिनेटली लोगों के लिए हो रही है, so be prepared for that and be and gratitude is must at this time कि आप ग्रैटिट्यूड भगवान को ज़रूर पे करें। ओके, ट्रस्ट कीजिए। देखिए कितना प्यारा कार्ड आया है कि एंजल्स आपको समझाना चाह रहे हैं कि इस टाइम पे क्या करने की ज़रूरत है, ट्रस्ट करने की ज़रूरत है, सरेंडर करने की ज़रूरत है। मान लीजिए ये नहीं है कि आप सच में जाके छत पे जाके छलांग मार दें कि एंजल्स हैं, no, it's about invisible you know the strength, ठीक है, कि आप एंजल्स पे ट्रस्ट कर रहे हैं अपनी लाइफ को लेके, okay, that kind of a surrender कि वो जहाँ लेके जा रहे हैं अच्छा होगा आपके लिए, that kind of energy we are getting, trust, ठीक है। तो वो ट्रस्ट बिल्डअप कीजिए towards the divine, okay. Not, it's not about a person और a situation, it's about divine, okay. Patience, again trust कीजिए और पेशेंस रखिए। कहते हैं ना श्रद्धा और सबूरी, तो सबूरी का मतलब होता है पेशेंस, ठीक है, कि पेशेंस रखना, something lovely is going to grow, okay, moment to moment, okay. Two of pentacles, it's about you have to stop juggling and be patient. जहाँ है बस इट्स अबाउट कि जो होगा अच्छा होगा, आपको अपनी तरफ से कुछ आउट ऑफ द वे जाके करने की ज़रूरत नहीं है। Things are going to be wonderful for you in the coming time. आपके लिए बहुत अच्छा टाइम रहने वाला है, फेवरेबल। मुझे ऐसा लगता है कि कोई आपको फाइनेंशियली कुछ गेन हो सकते हैं, या कोई आपको सपोर्ट कर सकता है, आपको कोई मदद कर सकता है, आपको कोई गाइड कर सकता है टुवर्ड्स द राइट पाथ कि फाइनेंशियली आप ये कर सकते हैं या ऐसे हो सकता है, या फाइनेंसेस आपके स्टेबल हो सकते हैं, ठीक है, कि लेटली कुछ भी हो रहा था या जो भी है, बट अब जो है सेवन सेवन एनर्जी हमारे पास बहुत आ रही है, you know, seven seven number, triple seven we are getting, तो अगेन ये एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग है, ओके। तो मुझे ऐसा लगता है कि बाय नेक्स्ट मंथ, ओके, ये चीज़ मोस्ट प्रॉबेबली आपके सामने आ सकती है कि एक ज़रूर एक जो डोर है वो अनलॉक हो सकता है और वहाँ से आपके लिए और नई रास्ते बन सकते हैं। और जो नेक्स्ट आपका जो स्टेप होने वाला है, जो नेक्स्ट आपकी लाइफ में होने वाला है, it's going to be even more better, ठीक है। आपकी लाइफ में जो भी कुछ नेक्स्ट होने वाला है, it's going to be even more beautiful and better. So घबराने की कोई बात नहीं है, इन्जॉय, ठीक है, and more more of a stability coming into your life, okay. Angels अभी आपको यही कहना चाहते हैं फ़िलहाल। और it's a short and sweet reading. अच्छा, कुछ लोगों के लिए मुझे ये भी दिखाई दे रहा है कि आपकी पर्सनालिटी अच्छी बदल सकती है। क्या है हमारे पास यहाँ पे देखिए आउल है, इट्स अ सिंबल ऑफ, आपको पता है लक्ष्मी माता, तो आउल सिंबल है, दैट मीन्स फाइनेंसेस जो हैं। और अगर कहीं आप आउल देखते भी हैं, ओ माय गॉड, यहाँ पे हमारे पास पीकॉक है, अगेन वेरी ब्यूटीफुल सिंबल, भगवान की ब्लेसिंग्स होने वाली हैं, पीकॉक, ठीक है। तो अगर आप देखते भी हैं कहीं पीकॉक या आप कनेक्ट कर रहे हैं, सो इसमें स्पेशल मैसेज है आपके लिए। Then we have a dragon, it's about transformation, a major one, ठीक है। एक या लाइक अ बिग ट्रांसफॉर्मेशन या things are going to pick, चीज़ें पिक होने वाली हैं, ठीक है। एंजल विंग्स हैं यहाँ पे हमारे पास, सिंबल है शिव शक्ति का। दैट मीन्स कि फाइनेंशियली बहुत अच्छा पीरियड रहने वाला है, क्रिएटिव रहने वाला है। यस, यहाँ पे मैं ज़रूर मेंशन करना चाहूँगी कि क्रिएटिविटी, लाइक बहुत आप क्रिएटिव होने वाले हैं कि चलो ये भी कर लेते हैं, ये भी ऐसा ट्राई करते हैं। And it's also about beauty, creativity. आप <clears throat> कान्हा जी में बिलीव करते हैं या जिनको भी आप बिलीव करते हैं, you know, stepping out of your comfort zone की, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकल के जो आपने कभी सोचा नहीं है, जो जो आपने कभी किया नहीं है, तो वो चीज़ें आप कर रहे हैं। So I think it's going to be that way, और वो चीज़ आपके लिए बहुत अच्छी रहने वाली है। I think it's all about a change and a transformation, और धीरे धीरे वो चीज़ सही टाइम पे आपके सामने आ जाएगी और आप बहुत हैप्पी होने वाले हैं, कंटेंट होने वाले हैं। Of course again I will repeat कि फाइनेंशियली अच्छा रहने वाला है आपके लिए, और आपको बहुत ज़्यादा uh, कुछ चीज़ों में यू नो लाइक इस टाइम पे मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि जो intuition and vision, you know it's like camera and action, you know, तो वो तभी अच्छी एक पिक्चर रेडी होती है जब आपका विजन होता है। वो पिक्चर कहाँ बनती है? माइंड में बनती है। स्टोरी कहाँ आती है? माइंड में आती है, तभी तो वो तैयार होती है। तो it's about that creating in that mind, okay. तो वो क्रिएट भी तभी आप कर पाएंगे जब आप हैप्पी होंगे, कंटेंट होंगे, पीसफुल होंगे। जल्दबाजी का काम होता है शैतान का। जल्दबाजी में जो सोचा होता है वो गलत होता है, लेकिन जब आप आराम से तसल्ली से कुछ सोचते हैं तो वो बहुत अच्छा होता है। तब आपको खुद को भी समझ आता है। क्यों? क्योंकि it's about clarity as well. ये आपकी खुद की भी बात है, आप खुद भी तो चेंज हो रहे हैं with time, you are also changing. इतना कुछ आपने लाइफ में फेस किया है तो अब आपको पता है, and you know what you exactly want now, okay, कि अब आपको धीरे धीरे समझ आ रही है कि कहाँ कैसे रिलेशनशिप्स में आपको इन्वेस्ट करना है या क्या है, या हर चीज़ पे आपको क्लैरिटी मिल रही है। और जब वो चीज़ होती है तो फिर साथ ही साथ भगवान वो नए दरवाजे भी खोलते हैं। So this is what we are getting for our lovely viewers. और ये रीडिंग जब भी आपको मिले ये आप ही के लिए है, और यहाँ से बहुत कुछ अच्छा आपकी लाइफ में है। So do let me know, comment कीजिए। I love reading your comments, तो बहुत अच्छा लगता है, और अपने एक्सपीरियंसेस भी शेयर कीजिए, okay. So wish you all the best and मिलती हूँ next time. Till then take care.